राधे राधे, जय श्री कृष्णा, जय माता दी। Welcome to my channel. Kartik महीने की आप सबको ढेर सारी शुभकामनाएं। आज आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रही हूं कि कार्तिक मास कब शुरू हो रहा है, कब समाप्त हो रहा है। कार्तिक मास की महिमा के बारे में आपको बताने जा रही हूं। जो कि कार्तिक स्नान करते हैं उनको पूजा करते देखने मात्र से, जब वो स्नान करके गंगा जी में, यमुना जी में कहीं भी और दीपदान करते हैं, पूजा पाठ करते हैं, मंदिर में करते हैं, घर में करते हैं, उनको पूजा दे, करते देखने मात्र से आपको पुण्य की प्राप्ति होती है, वैकुंठ की प्राप्ति होती है, स्वर्ग की प्राप्ति होती है और पापों का नाश होता है। तो आपको कार्तिक मास की बहुत सारी शुभकामनाएं। वीडियो पर बने रहिए और अंत तक देखिए। कार्तिक मास का पूरा महत्व आपको बताऊंगी। गर्म पानी से नहाएं, ठंडे से नहाएं, किस तरह दीपदान करें, कौन सी पूजा पहले करें, तुलसा जी की करें या मंदिर की करें या लड्डू गोपाल का स्नान पहले कराएं, सूर्य भगवान को जल पहले दें या शिवजी भगवान को पहले नहलाएं। पूरी वीडियो देखिएगा, संपूर्ण जानकारी मैं इस वीडियो में लेकर आई हूँ। बहुत ही सरल विधि से मैं आपको कार्तिक मास के स्नान की बता पूरी विधि बताऊंगी, आज आपको बताऊंगी, जिससे आपको पूरा फल मिलेगा। पद्म पुराण के अनुसार आज आपको कार्तिक मास की महिमा व नियम बता रही हूँ। जो हमारी माताएं, बहनें, भाई लोग पहले से ही कार्तिक मास स्नान करते हैं तो वो इसके महत्व को जानते होंगे, लेकिन जो हमारी कुछ बहन बेटियां बाहर रहती हैं या कहीं देश से बाहर रहती हैं और उनको इसकी पूरी जानकारी नहीं है या वो पहली बार कार्तिक स्नान करना चाहती हैं, तो वो किन नियमों का पालन करें और किस सरल विधि से कार्तिक मास का स्नान करें, पूजा पाठ करें कि उनको संपूर्ण फल की प्राप्ति हो। तो कार्तिक मास में श्री हरि विष्णु भगवान जल में निवास करते हैं, इसलिए कार्तिक मास में ब्रह्म मुहूर्त में जगकर भगवान विष्णु की पूजा और स्नान बताया गया है। आज मैं आपको बता रही हूँ कार्तिक मास के स्नान के विषय में पूरी जानकारी दे रही हूँ। कार्तिक मास में ये जो हमारा इस महीने में जो कार्तिक मास है वो 21 अक्टूबर बृहस्पतिवार से शुरू होकर 19 नवंबर शुक्रवार को समाप्त हो रहा है। कार्तिक मास को स्नान का समय सूर्य उदय से पहले होना चाहिए। कुछ लोग कहते हैं कि साढ़े तीन बजे, चार बजे उठना चाहिए, तो मैं आपको बता रही हूँ कि छः बजे के बाद अगर दिन निकलता है तब तक आसमान में सूर्य ना निकले तब और आप स्नान कर सकते हैं। यानी आपको आसमान में तारे दिखने चाहिए। तारों की छाँव में स्नान होता है, तारों की छाँव में ही तुलसा जी पर दिया जला जाता है। आप प्रातःकाल का दिया जलाएं तुलसा जी पर या सायंकाल का जलाएं, जब आसमान में तारे दिख रहे हों तभी उसका पूरा फल मिलता है। तो मैं आपको बता रही हूँ कि कार्तिक मास में आप स्नान किस तरह से करें। कभी-कभी देर तक भी रहते हैं, जैसे हमारा सूर्य तारे छः बजे के बाद साढ़े छः बजे तक भी कभी कभी रहते हैं, तो हम सात साढ़े पाँच बजे तक स्नान कर सकते हैं। सूर्य को जल दे दें सबसे पहले स्नान करने के बाद सूर्य को जल देना चाहिए। सूर्य ना दिखें तब भी आप सूर्य को जल दे सकते हैं। हमारे जो पूर्वज संत महंत ऋषि मुनि जो गंगा तट पर स्नान करते थे वो सूर्य को अपनी अंजलि में भरकर जल दे दिया करते थे, चाहे वो सुबह चार बजे का टाइम हो या तीन बजे का टाइम हो। तो सूर्य भगवान तो हमेशा विद्यमान रहते हैं, उनका प्रकाश सूर्य भगवान का दिखाई दे या ना दे, आपको सूर्य भगवान को सुबह ही जल दे देना चाहिए। इससे यह बात सिद्ध हो जाती है कि सूर्य को जल दिए बिना हम कोई भी अपना व्रत पूजा पाठ संपूर्ण नहीं मान सकते, कोई भी पूजा पाठ शुरू नहीं कर सकते जब तक हम सूर्य भगवान को जल नहीं देते हैं। स्नान के बाद सर्वप्रथम एक लोटा जल सूर्य भगवान को देना है। पूरब दिशा में मुख करके आप दे दीजिए, सूर्य भगवान आपको दिखे या ना दिखें। उसके बाद आती है तुलसी माता की पूजा। तो आज के समय के अनुसार गंगा तट पर स्नान करने जाना संभव नहीं होता है, इसलिए घर में ही आप स्नान करते हैं तो एक बूंद गंगा जल की आप अपने नहाने के पानी में डाल लीजिए। आप घर की सफाई करें तो वहाँ भी डाल सकते हैं, या आपको गंगा जल ना हो तो गौमूत्र मार्केट में मिल जाता है आसानी से, या कुश घास, और वो भी ना हो तो आप तुलसी का एक पत्ता स्नान के जल में डाल लीजिए, पूजा के जल में डाल लीजिए, आपको गंगा स्नान का पुण्य मिलेगा। सुबह के समय आप जितने प्रेम से तुलसी पूजा कर सकते हैं वह करें। सबसे पहले आप तुलसा जी को जल चढ़ाएं, भोग लगाएं। भोग आपको दूध बतासे का लगाना है, पीला चंदन लगाएं, चढ़ाएं उनको। आपको केसर या रोली नहीं लगाना है, आपको उनको तुलसा जी को लाल सिंदूर नहीं चढ़ाना है क्योंकि वो अभी कुंवारी हैं। तो राजा भी रंक बन जाता है जो तुलसा जी को इस तरह से पूजा करते हैं। तुलसी को सिंदूर नहीं चढ़ाना है आपको, देवउठनी एकादशी के दिन से ही लगाया जाता है। उस दिन भगवान विष्णु से इनकी शादी होती है। कुंवारी तुलसा जी पर सिंदूर ना लगाएं। दिया जलाएं, दूध बतासा का भोग लगा सकते हैं, धूप जलाएं, आरती करें। आरती में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगी तुलसा जी की, आप वहां से अपने पास लिख सकते हैं या वहां से पढ़ सकते हैं। सिंदूर नारायण भगवान को शादी के समय ही लगाया जाएगा। तो इस तरह से आप दीपदान करें तुलसा जी पर, और आप तुलसा जी पर धूप जरूर बत्ती जलाएं। आप घी के दिए घी का जलाएं, अगर आपके पास घी शुद्ध देसी घी नहीं है तो तिल के तेल का भी दिया जला सकते हैं। अगर आपने पथवारी बनाई हुई है, पीपल पथवारी की पूजा होती है, घर के पास मंदिर में जाकर आप पूजा करके आ सकते हैं, नहीं तो आप किसी गमले में दो छोटे-छोटे पत्थर लाकर रख लीजिए। पथवारी जो होती हैं वो पथ की देवी होती हैं, सड़क की देवी होती हैं, तो पथवारी माता को आप वहाँ पर लाकर रख लीजिए दो पत्थर, आप उनको सुंदर सजा सकते हैं, श्रृंगार दे सकते हैं। उसके बाद उनमें भी दूध चढ़ा दीजिए। तो इस तरह से आपकी पीपल पथवारी की पूजा हो जाएगी, तुलसा जी की पूजा हो जाएगी और सूर्य भगवान की भी पूजा हो जाएगी।
दीपदान आपको घर में भी, अपने घर में कर सकते हैं। घर में आप तुलसा जी पर दीपदान करें। शमी का पौधा है, केले का पौधा है, ये जो दिव्य वृक्ष होते हैं इनके समीप और दरवाजे पर मंदिर में आप दीपदान कर सकते हैं। अगर आपने पथवारी माता आपके घर के आसपास हैं तो आप वहाँ भी दीप प्रज्वलित कर सकते हैं, नहीं तो अपने घर में तुलसा जी पर एक दिया जला दीजिए, एक दिया मंदिर में जला दीजिए। मुख्य द्वार पर भी आप पूर्णमासी अमावस्या, क्योंकि पूरा महीना दीपदान होता है कार्तिक में, तो आप वहाँ भी दीपदान कर सकते हैं। गौशाला में गंगा जी यमुना जी पर भी, अगर वहाँ नहीं है तो आप जहाँ कोई जलाशय हो वहाँ भी एक दिया जलाकर आ सकते हैं। पूरे महीने में एक दिया भी जला देंगे आप वहाँ पर जाकर तो आपको पुण्य की प्राप्ति होगी। देव स्थान पर दिया लगाने का फल अश्वमेघ यज्ञ के बराबर मिलता है। जैसे पीपल होता है, मंदिर होते हैं, कुआं होते हैं, जलाशय होते हैं, चौराया होता है जहाँ पत की देवी होती हैं, अगर एक दिया भी लगा देते हैं आप तो आपको अश्वमेघ यज्ञ के बराबर फल मिलता है। तुलसी पर दीपदान आप तारों की छांव में करेंगे। मैंने आपको वीडियो में पहले भी बताया है कि तुलसा जी पर जो हम दिया लगाते हैं वो हमें तारों की छांव में लगाना है। प्रातःकाल में, सायंकाल में भी देसी घी का दिया आपको दोनों समय लगाना है। विधि विधान से जैसे आप पूजा करते हैं फिर वैसे ही आपको अपने घर के मंदिर में पूजा करनी है। दूध बतासे का भोग लगाना है अपने शालिग्राम भगवान को। अगर आपके पास शालिग्राम भगवान नहीं है तो मानसिक रूप से उनका ध्यान करते हुए भी आप उनको दीपक जलाते समय और भोग लगाते समय उनका ध्यान करके भी उनका नाम ले सकते हैं। आप चाहें तो विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ कर सकते हैं। मार्केट में कार्तिक की किताब आती है, मैं कार्तिक की पूरी किताब की जो कहानियाँ हैं, जो भी उसके महत्व हैं तीस इकतीस दिन के, वो अपने चैनल पर डालूंगी, तो आप वहाँ से भी सुन सकते हैं रोज़। और नहीं तो आप विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ कर लीजिए। आपको पूरे कार्तिक मास में और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है और मंत्र का जाप करते रहिए, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। सुबह में स्नान आप गर्म पानी से भी कर सकते हैं या ठंडे पानी से करें, ये मैं आपको बता रही हूँ। शास्त्रों के अनुसार ठंडे पानी से ही कार्तिक मास में स्नान किया जाता है। पहले समय में नल, नदी, कुआं से पानी जब हम स्नान करते थे पहले के लोग, तो उनमें गर्म पानी निकलता था, ताज़ा पानी निकलता था। आज भी अगर मोटर चलाकर पानी निकालें तो गर्म पानी निकलता है ताज़ा, और वो नहाने में हमें शरीर को ठीक रहता है। लेकिन आजकल क्या है, स्मार्ट सिटी हैं, बड़ी-बड़ी सिटी हैं, शहर हैं या गांव में भी सब जगह मोटर लग गई हैं और पानी को टंकी में स्टोर कर दिया जाता है। तो रात भर का जो भरा हुआ पानी होता है वो बहुत ठंडा हो जाता है और उस पानी से अगर हम स्नान करते हैं तो निश्चित है कि चार पाँच दिन में ही के बाद ही हम बीमार पड़ जाएंगे। बीमार पड़ने से हमारी सारी कार्तिक चौपट हो जाएगा। आप भी टेंशन में रहेंगे कि मेरे सारे नियम टूट गए, समाप्त हो गए, और परिवार वाले भी आपको कहेंगे कि आपको स्वस्थ रहना ज़रूरी है, आप बीमार हो रहे हैं। डॉक्टर भी आपको सलाह देंगे कि आपको ठंडे पानी से स्नान नहीं करना है।
और स्वस्थ रहेंगे तो ही आप पूजा कर पाएंगे। तो संभव हो तो ठंडे पानी में स्नान करें, नहीं तो आप अपना पानी को गर्म कर लीजिए और भगवान से पहले ही दिन संकल्प ले लीजिए कि प्रभु मैं आपके दीपदान करूंगी, पूजा करूंगा, आपके सारे नियम निभाऊंगा, लेकिन अगर मैं गर्म पानी से नहाता हूं तो इसका मुझे दोष ना लगे, क्योंकि हमारे रहने की जो सुविधा है वो टंकी पानी की स्टोरेज की है। इस तरह से हम अगर भगवान को पहले ही बोल देते हैं, अपनी गलती मान लेते हैं, तो भगवान भी हमारी सब गलतियों को क्षमा कर देते हैं। तो दैनिक पूजा में आप इस तरह से तुलसा जी पर दीपक लगाएं और पानी आपको जैसे आपके शरीर की सुविधा हो उस तरह से आप स्नान कर लें। मन अच्छा होना चाहिए, भाव अच्छे होने चाहिए, प्रभु हर रूप से हमें स्वीकारते हैं। उसके बाद हम अपनी दैनिक पूजा जारी रखेंगे, जो हम डेली की पूजा करते हैं। शारीरिक स्थिति सही रहना बहुत आवश्यक है, तभी आपके पुण्य लगेंगे। नियम टूटने की संभावना नहीं रहती है और आपकी पूजा जारी रहेगी। जब नियम टूट जाते हैं, पूजा सही नहीं होती है, तो हमारा मन परेशान होता है, फिर हमारी पूजा नहीं लगती है। तो इस तरह से अब थोड़ा जल्दी जल्दी नहा लेंगे तो हमारे पुण्य प्रबल हो जाएंगे। कार्तिक स्नान वाले को बैंगन, मसूर की दाल, मूली, प्याज, लहसुन ये सब त्याग देने चाहिए। कार्तिक मास में आप स्नान और दीपदान करते रहें। कार्तिक स्नान काया पलट देता है, वैकुंठ की प्राप्ति होती है। कुछ सालों में आपका पुण्य प्रबल हो जाएगा। आप, आप सोचते हैं कि हमने कार्तिक स्नान किया तो हमें तुरंत उसका फल मिलेगा, तो ऐसा नहीं होता है। आप कार्तिक स्नान करते रहिए, नियम करते रहिए, पूजा पाठ करते रहिए, दीपदान करते रहिए, गाय माता की सेवा कीजिए। उसके बाद आप देखेंगे कि जो आपके काम अटकते थे वो बनने लगेंगे, सभी काम बनने लगेंगे। जो आपके काम नहीं बनते थे, धीरे धीरे आपके जीवन में उजाले की किरण चमकेगी। भगवान कार्तिकेय की भी पूजा करें आप, क्योंकि कार्तिक का जो महीना होता है वो कार्तिकेय भगवान के नाम पर ही है। इस महीने में कार्तिक भगवान ने तारकेश्वर का वध किया था। दक्षिण भारत में तो बहुत ज़्यादा कार्तिक भगवान की पूजा की जाती है। अगर आप मंदिर ना जा पाएँ तो ध्यान करते हुए अपने घर के मंदिर में ही दीप जलाएं। सूर्य अस्त से पहले भोजन कर लेना चाहिए, वो बहुत अच्छा होता है। अंधेरा होने के बाद भोजन नहीं करना चाहिए कार्तिक मास में। और शाम की पूजा अपना नियम से करनी चाहिए, दीपदान करना चाहिए, गाय माता की सेवा करनी चाहिए। अगर आपके पास विष्णु भगवान की मूर्ति नहीं है, तस्वीर नहीं है, लड्डू गोपाल हैं, तो आप लड्डू गोपाल की पूजा कर सकते हैं, विष्णु भगवान की कर सकते हैं, राधा कृष्ण भगवान की कर सकते हैं, लक्ष्मी माता विष्णु भगवान की अगर संयुक्त मूर्ति या तस्वीर है तो आप उसकी भी स्नान कर सकते हैं, पूजा कर सकते हैं। उनको जल के छींटे दे करके आप स्नान करा दीजिए तस्वीर पर। उसके बाद आप पुष्प अर्पित कीजिए, तिलक लगाइए, भगवान का दीपक जलाइए। और दीपदान का बहुत महत्व है। कार्तिक मास में दीपदान का बहुत महत्व है। आप एक दीप गौशाला में जला दीजिए, कभी भी पूरे महीने में एक बार भी जला सकते हैं। कहीं भी घर के आसपास कोई जलाशय है, आप वहाँ कोई कुआं मिल जाता है, कुआं नहीं है तो कोई तालाब होते हैं, जैसे स्विमिंग पूल भी होते हैं, तो आप कहीं भी साइड में एक दिया लगा सकते हैं जलाशय के किनारे। अगर आपके घर के आसपास गंगा नदी है या यमुना नदी है तो बहुत ही अच्छा शुभ है, नहीं तो आप एक मंदिर में दिया लगाइए। अगर आप पर डे दिया ना लगा सकें तो तीन सौ पैंसठ दिए आप पूर्णमासी को या आप आंवला नवमी को, कार्तिक महीने में कभी भी तीन सौ पैंसठ दिन दिए जो हमारे सभी देवी देवताओं के नाम के होते हैं वहाँ लगा दें। तुलसा जी में दिया लगाना बहुत शुभ होता है। अगर आप एक दिया रोज़ तुलसा जी पर भी लगाते हैं तब भी आपको दीपदान का संपूर्ण फल मिलेगा। आपको पुण्य की प्राप्ति होगी, वैकुंठ की प्राप्ति होगी। कार्तिक मास में जाने अनजाने में की हुई पूजा जो होती है वो भी बहुत फल देती है। तो आप कार्तिक मास में जो पूजा करें, दीपदान करें और अन्न का दान करें, ये सब आपको पुण्य की फल देने वाले होते हैं। तो इस तरह से मैं आपको कार्तिक मास का महत्व बताया है, स्नान का बताया है, कैसे स्नान करना है, कैसे पूजा करनी है, कैसे दीपदान करना है। आप चाहें तो एक समय भोजन कर सकते हैं, आप चाहें तो दोनों समय भोजन कर सकते हैं। जैसी भी आपके शरीर की सुविधा हो उस हिसाब से आप कार्तिक मास में भोजन करें। कार्तिक स्नान आप गर्म पानी से भी कर सकते हैं, इस तरह से दीपदान कर सकते हैं। आप भगवान का नाम सुमरते रहिए। कार्तिक मास में इतवार के जो रविवार के जो व्रत होते हैं सूर्य भगवान के होते हैं, आप रख सकते हैं। आप चाहें तो दोनों एकादशी, दोनों पूर्णमासी के व्रत रख सकते हैं। आप चाहें तो सिर्फ पूजा कर लें और अपना भोजन कर लें। तो कार्तिक मास हर रूप से फल देने वाला होता है। आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो कमेंट्स बॉक्स में लिखिएगा, हम आपके सभी प्रश्नों के उत्तर देंगे और आपकी इसी तरह से सेवा करते रहेंगे। आपके लिए कार्तिक मास की अच्छी अच्छी वीडियो मैं आप तक पहुंचाती रहूँगी। बने रहिए मेरे चैनल पर। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकॉन प्रेस कीजिएगा, जिससे आने वाले सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो वीडियो को ही समाप्त करते हैं। टिल then bye bye, जय माता दी, राधे राधे, जय श्री कृष्ण। भगवान कार्तिकेय आप सबकी मनोकामनाएं पूरी करें। हरिओम।